जी हाँ दोस्तों, sidhu moosewala जी की हत्या के ठीक ढाई साल बाद Lawrence Bishnoi का शूटर Pawan Bishnoi को लेकर इस वक्त की बड़ी अपडेट सामने आई है। ऐसी अपडेट जिसे सुनकर आपकी रूह कांप उठेगी और आप कहेंगे कि कानून ऐसा भी कर सकती है क्या आरोपियों के साथ। आपको बता दें, sidhu moosewala जी के हत्याकांड में शामिल आरोपी गांव भिड़राना निवासी Pawan Bishnoi को पंजाब पुलिस फरीदकोट जेल से फतेहाबाद के देवीलाल मार्केट स्थित एचडीएफसी बैंक में लेकर पहुंची। आरोपी Pawan Bishnoi को बैंक की कागजी कार्रवाई में हस्ताक्षर के लिए जेल से यहां लाया गया था। बताया जा रहा है कि Pawan Bishnoi के नाम पर से बैंक खाता चल रहा है, उसे उसकी पत्नी के नाम पर किया गया है ताकि वह लेन देन आसानी से कर सके। सिर्फ इतना ही नहीं, आरोपी Pawan Bishnoi को पंजाब पुलिस जब यहां लेकर पहुंची तो शहर पुलिस टीम पहले से अलर्ट थी। शहर थाना प्रभारी रणजीत सिंह और सीआईटी टीम को सुरक्षा व्यवस्था को लेकर बैंक में पहुंचे। आरोपी के पहुंचने से पहले ही बैंक के अन्य अधिकारियों और कर्मचारियों को बाहर निकाल दिया गया। इसके अलावा बैंक के शटर और एटीएम कक्ष को भी बंद कर दिया गया था। तकरीबन एक घंटा तक बैंक के अंदर कागजी कार्रवाई चलती रही लगातार। इसके चलते बैंक में लेन देन पूरी तरह से एक घंटे तक बंद रहा और ग्राहक जो थे बाहर इंतजार करते रहे। sidhu moosewala जी के हत्याकांड में Lawrence Bishnoi का गुर्गा शूटर्स आरोपी Pawan Bishnoi को लेकर जैसे ही पंजाब पुलिस की गाड़ी एचडीएफसी बैंक पहुंची तो लोगों को, लोगों का जो जमावड़ा था वहां पर लग गया, लोगों की भीड़ एकत्रित हो गई। इसके अलावा परिवार और गांव भिड़राना से काफी संख्या में ग्रामीण लोग यहां देखने के लिए Pawan Bishnoi को आए हुए थे, लेकिन पुलिस ने किसी को भी उसके नजदीक नहीं आने दिया। आपको ये जानकर काफी ज्यादा हैरानी होगी दोस्तों कि sidhu moosewala जी के हत्याकांड में शूटरों के पास जो गाड़ी थी उसे गांव भिड़राना निवासी Pawan Bishnoi द्वारा उपलब्ध करवाया गया था। ठीक इसी आरोप में पुलिस ने गांव भिड़राना निवासी Pawan Bishnoi को गिरफ्तार किया। इस प्रकार से बैंक में जो हस्ताक्षर करवाने के लिए लाया गया था Pawan Bishnoi को, इसे लेकर आपकी क्या राय है?
किया था।
क्या आप इससे सहमत हैं? जो भी आपकी राय है इसे लेकर कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा और hashtag justice for sidhu moosewala भी अवश्य लिखिएगा कमेंट सेक्शन में दोस्तों। धन्यवाद।